स्वागत ही दोस्तों आप सभी को ठीक राच यूट्यूब चैनल पर आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने रेड्मी 6a या फिर किसी भी रेड्मी फॉन पर यदि आपका ब्लुटॉट प्रोटॉट पढ नहीं चाल पचैनल पलाशन पर कोने इस9 फॉर्टॉत रह नहीं हो रहा है इन सारे प्रॉब्लम को कैसे आप सवल्व कर सकते इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा वीडियो के साथ बने रहीएगा मैं आपको यहां पर चार सोलूशन बताऊंगा जिसे मदद से आप इस प्रॉब्लम को सोलूशन कर सकते हैं सबसे नंबर वंड जो है आपको अपना मुबाईल को रिस्टार्ट कर लेना कभी-कभी मूबाईल ज्यादा हेवह होने के वजह से भी हमारा यहां यहां पर हमारा Bluetooth काम नहीं करता है, एक बार mobile को restart करके check कर लिजेगा, यह first option है, second यदि नहीं होता है, तब आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले तो यहां पर जाना है, आपको more पर, more पर जाने के बाद में आपको network setting reset पर जाना है, अभी दोस्तों यहां पर देख सकते हो, wifi mobile data, Bluetooth, तो यहां पर Bluetooth को, Bluetooth का complete settings को हमें reset करना है, उसके लिए आपको नीचे reset setting पर क्लिक करना है, आपको यहां पर password भर लेना है, next क्लिक करना है, और ok button पर क्लिक कर देना है, आपको यहां पर Bluetooth का company से आपको mobile company से जब नया phone आया था, उस वक जो आपका Bluetooth का setting था, उसी settings पर और आपका problem solve हो जाएगा, यदि फिर भी नहीं होता है दोस्तों, तब आपको जाके अपना about phone पे जाके अपना system update आपको चेक कर लेना है, कभी-कभी Bluetooth में update आने के वज़े से आपको यहां पर, आपका Bluetooth काम ने करता है, तो आपको यहां पर यह software जो है, इसी आपको update कर लेन अपडेट करने के बाद में आपको problem definitely solve हो जाएगा, उमीद करता हूँ, वीडियो पसंद आएगा, thanks for watching.